यहां से हम प्रीकर्मा शुरू करते हैं ती युग में शंकर और त्रेता युग में हनुमान और ज्वापर में किर्शन के परम सखा मदुमंगल और कल्युग में नामपड़ा पूछरी के लोटा यह सकूँ है देख सकते हो इधार ही हमारी बड़ी प्रिकर्मा जो है वो खतम हो गए मंदिर यह है और अभी थोड़ा पास में जाकर वह भी गिरी राज जी की प्रकम्मा डंडोती करें आप उनकी प्रकम्मा की शाप्षी आजरी लें लिए पांच किलो मेटर कंप्लीट होने की राधा क सब्सक्राइब लाइब सब्सक्राइब ने लिए बढ़ा मंदिर बड़ा मंदिर तो अभी आपको आपको बाटाव प्यारा साही मन्दिर बड़ा मंदिर तो अब कि आपको दिखाते हैं चल गए मंदिर यह है और अभी थोड़ा पास में जाकर यह मंदिर में इंट्री करने से पहले दोनों तरफ फूल वगएरा की दुकान में हैं अभी यहां से मंदिर के दर्शन करते हैं और फिर हम अपनी प्रिकर्मा शुरू करें अभी दीड है बहुत कि रहो है एक बार रादे रादे जरूर लिखना इसी जड़ी अंदर यहां से दर्शन कर ले आपने और मैंने भी बाके अंदर चलके अगर कोशिश भी पहले जब्भी दर्शन करवाएंगे आपको इधर भी वही पेड़े का पर शादी चड़ता है और यहां से हम अपनी प्रीकर्मा शुरू करेंगे नहीं से हम प्रीकर्मा शुरू करते हैं तब हैं रादे यहां से हमारी छोटे वाली प्रीकर्मा शुरू हो गए मतलब 10 किलो मेटर वाली टोटल मिला के 21 किलो मेटर की प्रिकर्मा है और यहां बंदरों से थोड़ा सावदान रहना चाहिए क्योंकि यहां के बंदर चोर है चश्मा वगेरा दिखा तो निकाल ले जाएंगे और यह प्रिकर्मा के लिए आपको यह रिक्षा भी मिल जाएगी यहां से जिसको पैदल जाना वो पैदल जा सकता है तीस रुपे पर स्वारी क्या हिसाब से होगा वाई इवरिक्षा का किराया ठीक है बंदरों से थोड़ा सावदान रहे क्योंकि भाई जो भी है फोन है जश्मा है यहां सब निकाल लेते हैं आने के लिए चीए उनको तो अपना वाई थोड़ा सामान संबाल के चले और यह यहां से भाई जो गोवर्दन है वो यहां से शुरू हो गया अपकी बार अंदर चलके आपको गोवर्दन के विदर्शन करवाते हैं कि आगे से रस्ता है शायद को अंदर की तरफ जाने का वागे चल के आपको गोवर्दन परवत के विदर्शन करवाएंगे आपकी बार तो एक बार रादे रादे जरूर लिखते ना वाई कमेंट में इधर भी सेम से में एक तरफ भाई कच्छारोड और एक तरफ सिल्ट गता ह्स जाते हैं गुवयाई बड़े बाद में पेरों में दर्द होने के बाद तो आपके में चल रहे नंग्यवर्ड कर रहां परिकर्मा ऑं कि वाई साथ साथ में गोवर्दन परवात भी शुरू है अब आगे चल के अंदर हेंट्री लेंगे फिर आपको खाएंगे उच्री का लोटा पहुंचे हैं मंदिर में यहां भाई गोपियों के साथ खड़े हुए हैं अपनी गोपाल जी और इदर भाई यह श्यूमंदिर है कि अगे यह वाई प्राची में अधिर अगल श्री का लोटा अधे राधी अधे अधे यह यह दर भाई मुच्छ वाले अधे तर सामने अधे लिखाते हैं आप थोड़ा और आधी चल के अधे पूचली के लोटा भगवान स्री किर्सिन के सखा आएं बदुमंगल जब ठापुर जी द्वार का गए है न तो अपने सखा को इधर व्राजमान करके गए इनसे बोलके गए मैं कल पर सो लोट के आ रहा हूं जो भी गिरीराज जी की परकंबा डंडोती करा है आप उ अधे लोटने कर मुझे बताना कौन सा भक्त किस भाव से आता है अधे बहुत प्यास लगी मैं उटके अन्या तहीं आसे कहीं चला गया और आपका भक्त सीधा निकल गया तो इसका दोस्तिसे लगेगा कौन बताएगा आपको कौन आया कौन गया इसका तो पाप मुझे कचो फेड़े से लोटा, जैसे जाकी भावना, स्रीनाच जी ना अध्वारा जाते हैं ना स्री नाचねवें पर्तंख भूक निनके जाता है और मंगला आर्थी में जैकारा लगता है जब मंगला जर्शन भुलते हैं पूछरी के लोठा की हुप प्यारे हैं भगवान के चार युप के सखा आएं जी सती युग में शंकर और त्रेता युग में हनुमान और ग्रौपर में कृष्ण के परम सखा मदुमंकल और कल्युक में नाम पड़ा पूछरी के लोठा जैसे गोपी गुंदने आई जब भगवान द्वार का चलेगा इनको पता की अरे सकी भगवान का सखा बैटा इनसे पूछ इनको पता होगा कि भगवान कहा गए है अपने दोस्त को बता के गई हुए वो कहरी अरे सकी तू भगवान के सखा मदुमंगल यहां गिरी राजी के चरन है लाल मोटा लाला ही सोटा गिरी राजी के चरन कमल पर बैट कहें हाजरी भरे वाबा भूछरी की जैसे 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 आपको पता चला कि भाई यह बूछरी के लोठा नाम क्यों पड़ा यह उनके प्रियस खाँ है तो यहां बैठा के जब द्वार का गए थे तो भाई अब आगे चलते हैं और आगे आपको दिखाते हैं कि यहां से होके यहां जिया राधा रानी जी और आंट्सरे किर्शन जी की का चोटा समंदिर देख सब्सक्राइब यहां से आगे जाओगे ते जन्दिकुरा किरीराजी को मुखार गें मानशी गंगा हुभुट लाधकुंट श्यांकुंट लेटर सबसंदा कि सबसंदेद जाहें हैं यहां आप चरण कैने कि लोटा इस तक यहां पैर रहे हैं आप बताया आप यह भाई चोटा समंदिर है बड़ा प्यारा सा है और आपको भाई इसके बारे में बताया है मैंने पूछा है पंडीजी से आपको बता दिया और अभी भाई आगे चलते हैं आदा जो छोटे वाली प्रिकरमा दस किलो मेटर वाली वो समझो कि आदी आदी से ज्यादा हो ही ग फिर वो करेंगे आगे चलके आपको दिखा देंगे उदर भाई देख सकते हो इधर ही हमारी बड़ी प्रिकरमा जो है वो खतम हो गई है यह इधर से बड़ा लंबा सफर था यहां से अगर हम राइट साइड में जाते हैं तो भाई क्या बोलते हैं दान गाटी मंदिर आ ज प्रिकरमा शुरू करते हैं और अभी बड़े वाली में एक मंदिर पड़ा है अभी यहां जो आएंगे गाट आएंगे श्रोवर आएंगे आपको सब कुछ दिखात हुए चलेंगे तो यहां से हमारी छोटे वाली प्रिकरमा शुरू हो गई 10 किलोमेटर की गोल्ट लगा ह वाही कंटी हो इसल्동 मार्किट का एरिया है यहां परशाथ वर्षाद की हमार्किट होई गई यहां मार्किट होई गई आच्छी खासी दो वह जो ते चपल और जो क्या बोलते हैं पर ची दूखान में जलनी में जनके बाइब जुवर्षन करवात हैं जो भी मिलेगा कण्ड होगा सरौवर होगा जो भी दिख्यों आपके दर्शन करवाते वोग चलेंगे चोटे वाली प्रेकरमा पर आये हैं 14 neighborhood आने के बाद आपको वाइब मन्दिर ठाकुर्षरिकिर्षन छेतन्य मापरगुजी का दीख सकते ह। यह मेन गेट और पीछे मन्दिर है उचलते हैं अंदर अबको अंदर चलके दिखाते हैं अदर शेयर आते हैं और यहां से अभी शैद मंदिर बंद होगा है बंद है ना भी मंदिर खुला है अलाउड है कैमरा वगेरा अंदर तो बाई अलाउड नहीं है तो बाहर से देख लो यहीं से ही चलते हैं आके रादा कुंड की तरफ यहां से भाई 500 मेटर रह चुका है रादा कुंड और वहां चलके अपको रादा कुंड के दर्शन करवाते हैं पांच किलो मेटर कम्प्लीट होने की बाद हम आये हैं रादा कुन पर यहां वाइक बीड ब्यार बीड है थोड़ी है अभी अंदर चल के आप तो दिखाते हैं इतर वाई स्टेड वे परशाद की दुकाने फूल वागेरा भी है चोद वागेरा लगाने के लिए ऐसे फूच धाली हो गाल कि यह सब्सक्राइए रादा रानी जी का कुंद और лखोंट बना रख़ा है रादा रानी जी पूरा बड़ा कुंद है यह रादा रानी टूफ्टे से निगा इस Bem मस्दूसुद अगर आप यहां आठीदग कुरे और आर्त देखना चाहते हो तो यहां आर् कि आप आरती करना चाहते हो तो आरती कर सकते हो यह लिए पूरा बड़ा कुण्ड है और उदहर kaik अभी चलते हैं वहार कियोंगी बढ़ता ही जा रही हैं कि रस्ता नहीं मिले गांधि धेए और कोई सा कुंट में लेका और कोई सब्सक्रिशन कोंशा कुंट मिलेगा देखते हैं और अपको भी दुखाते हुआ आधि यह गोफा कुण है के पास आया हम जेहां गोफा बहुण श्री फाकर को पानि निकाल पानी यह इधार से जया हो किर्शन कि गवान की जया हो यह देख सकते हुए भाई कम से कम वाई कितना पुराना होगा शड़े 5000 सार पुराना अब शायद पानी है इसमें और कब उत्रों गड़ा देख सकते हुए अब यह था भाई गोपा कुआ अब चलते हैं भाई आगे जो भी कुण आएगा या मंदिर बंदिर आएगा तो आपको बताते हुए निकल आगे की तरफ शाम कुण आ गए हैं यह शाम कुण है और इधर यह भगवान किर्शन जी का मंदिर है छोटा सा है इधर अंदर की तरफ यह रादारानी जी के लिए अब श्रीकिशन जी ने अपनी बासूरी से तमाल ताला रादा कुंडा अई संस्किर्ट में लिखा हुआ तो वह समझ नहीं आया रादा रादा रानी समझ में आए बस यहां बैठते थे और यहां और यहां उन्होंने अपना रादा रानी जी चलते हैं कि आगे और भी कु बास दोई